हेलो बच्चों, आज हम क्लास फोर्थ की मैथ्स की worksheet 26 करेंगे। इस वर्कशीट में पार्ट 12 कितना भारी कितना हल्का के सवाल दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सही उत्तर को चुनकर खाली स्थान में लिखो। फर्स्ट है दो किलोग्राम। दो किलोग्राम बराबर होता है दो हज़ार ग्राम के। बच्चों, मैंने पहले वाली वर्कशीट में आपको बताया था एक किलोग्राम बराबर होता है हज़ार ग्राम के। उसी के अकॉर्डिंग आपको ये सारे क्वेश्चन करने हैं। दो किलोग्राम बराबर होगा दो हज़ार ग्राम की। सेकंड है सात किलोग्राम। सात किलोग्राम बराबर होगा सात हज़ार ग्राम के। पंद्रह किलोग्राम बराबर होगा पंद्रह हज़ार ग्राम के। और अट्ठाईस किलोग्राम बराबर होगा अट्ठाईस हज़ार ग्राम के। सेकंड क्वेश्चन है, निर्देशानुसार हल करो। दिए गए वजन को किलोग्राम और ग्राम में लिखो। बच्चों, आपको ये सारे सवाल करने के लिए एक चीज़ ध्यान रखनी है कि एक किलोग्राम हज़ार ग्राम के बराबर होता है। जैसे तीन हज़ार पाँच सौ ग्राम, इसमें जो तीन हज़ार है वो ग्राम में है, इसलिए वो बराबर हो गया तीन किलोग्राम की। और जो पाँच सौ ग्राम है वो तो पाँच सौ ग्राम है, तो ग्राम वाली जगह पर पाँच सौ आ जाएगा। यानी तीन किलोग्राम जमा पाँच सौ ग्राम मिलकर बनाएंगे पैंतीस सौ ग्राम। खा है दो हज़ार सात सौ ग्राम, इसमें दो हज़ार जो है वो दो किलोग्राम के बराबर होगा और सात सौ ग्राम वाली लाइन में आ जाएगा। नेक्स्ट है एक हज़ार सत्तर ग्राम, इसमें जो एक हज़ार है वो एक किलोग्राम के बराबर होगा और सत्तर ग्राम वाली लाइन में आएगा। चार हज़ार ग्राम, चार हज़ार ग्राम बराबर होता है चार किलोग्राम के। ड जिसमें है पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस ग्राम, पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस ग्राम में पाँच हज़ार तो बराबर होगा पाँच किलोग्राम के और एक सौ पच्चीस ग्राम वाली लाइन में आएगा। इसका मतलब हुआ पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस ग्राम में पाँच किलोग्राम है और एक सौ पच्चीस ग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वजन को ग्राम में लिखो, एक करके दिखाया गया है। का है दो किलोग्राम तीन सौ ग्राम, इसके बराबर होगा दो हज़ार ग्राम के और तीन सौ ग्राम के, जिसे हम तेईस सौ ग्राम भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है एक किलोग्राम चार सौ छप्पन ग्राम। अब एक किलोग्राम है तो इसमें ग्राम कितने होंगे, एक हज़ार ग्राम और चार सौ छप्पन ग्राम, ये मिलकर बनाएंगे चौदह सौ छप्पन ग्राम। नेक्स्ट है पाँच किलोग्राम दो सौ पाँच ग्राम, इसमें पाँच किलोग्राम तो पाँच हज़ार ग्राम के बराबर होगा और दो सौ पाँच ग्राम मिलकर दोनों बनाएंगे बावन सौ पाँच ग्राम। घ है तीन किलोग्राम तीन सौ तीन ग्राम, तीन किलोग्राम में तीन हज़ार ग्राम है और तीन सौ तीन ग्राम जब तीन हज़ार में जमा करेंगे तो आएगा तैंतीस सौ तीन ग्राम।
नेक्स्ट है ग्यारह किलोग्राम दस ग्राम। ग्यारह किलोग्राम में ग्यारह हज़ार ग्राम है और दस ग्राम ग्यारह हज़ार से मिलकर ग्यारह हज़ार दस ग्राम बनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही वजन से मिलान करो। हमें मिलान करना है। आधा किलोग्राम बराबर होगा 500 ग्राम के। जब एक किलोग्राम हज़ार के बराबर होता है तो आधा 500 के बराबर होगा। आठ सही एक बटा दो किलोग्राम बराबर होगा आठ किलोग्राम 500 ग्राम के। सात सही तीन बटा चार किलोग्राम बराबर होगा सात किलोग्राम और सात सौ पचास ग्राम के। पाँच सही एक बटा चार किलोग्राम बराबर होगा पाँच किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम के। फोर्थ क्वेश्चन है, हल करो। चार किलोग्राम दो सौ ग्राम जमा दो किलोग्राम तीन सौ ग्राम कितने के बराबर होता है? हमें जमा करना है। चार किलोग्राम को दो किलोग्राम से जमा कर दो, छः किलोग्राम आ गया। अब ग्राम को ग्राम से जमा करो, पाँच सौ ग्राम आ गया, यानी छः किलोग्राम पाँच सौ ग्राम, जिसे हम पैंसठ सौ ग्राम भी कहते हैं। नेक्स्ट है छः किलोग्राम छः सौ ग्राम जमा तीन किलोग्राम ढाई सौ ग्राम। छः किलोग्राम को तीन किलोग्राम से जमा करो, नौ किलोग्राम आ गया। अब छः सौ को ढाई सौ से जमा करो तो आठ सौ पचास ग्राम आ गया, जो मिलकर बनाएंगे नौ हज़ार आठ सौ पचास ग्राम। नेक्स्ट है दो किलोग्राम आठ सौ पंद्रह ग्राम और नौ किलोग्राम पाँच सौ सत्तर ग्राम। देखो दो और नौ मिलकर बनाए ग्यारह, लेकिन आठ सौ पंद्रह और पाँच सौ सत्तर ग्राम को जब हम जमा करेंगे तो हज़ार से ऊपर की संख्या आएगी। जब हज़ार से ऊपर की संख्या आएगी तो वो किलोग्राम में चली जाएगी, यानी ग्यारह का बारह किलोग्राम हो गया और बाकी बची ग्राम में आ जाएगी जो है तीन सौ पिचासी ग्राम। तो इसका उत्तर होगा बारह हज़ार तीन सौ पिचासी ग्राम। नेक्स्ट है आठ किलोग्राम जमा चार किलोग्राम चार सौ पैंतालीस ग्राम। आठ और चार मिलकर बनाए बारह और चार सौ पैंतालीस एज it is आ गया यहाँ पर। इसको जब हम मिलाकर लिखेंगे ग्राम में तो होगा बारह हज़ार चार सौ पैंतालीस ग्राम। फिफ्थ क्वेश्चन है, रमेश सब्जियां बेचता है। आज बेचने के लिए उसने सत्ताईस किलोग्राम आलू और छत्तीस किलोग्राम प्याज खरीदे हैं। उसकी रेड़ी पर आज कुल कितना वजन है? तो उसकी रेड़ी पर सत्ताईस और छत्तीस को जमा कर दो तो तिरसठ किलोग्राम का वजन है। अगर उसकी रेड़ी पर पचहत्तर किलोग्राम वजन रखा जा सकता है तो वह कितनी सब्जियां और रख सकता है? तिरसठ किलोग्राम का तो वजन है ही, लेकिन पिचहत्तर तक वो रख सकता है, तो और कितने उसे किलोग्राम का वजन रखना होगा पिचहत्तर बनाने के लिए? बारह। यानी तिरसठ में जब हम बारह की जमा करेंगे तभी तो पिचहत्तर आएगा। इसका मतलब हुआ तिरसठ के बाद उसे बारह किलोग्राम और अपनी रेहड़ी पर रखना होगा पिचहत्तर बनाने के लिए। सिक्स क्वेश्चन है, रमा आज मटर पुलाव बना रही है। इसके लिए उसने यह सामान खरीदा: चावल ढाई सौ ग्राम, टमाटर सौ ग्राम, प्याज डेढ़ सौ ग्राम, मटर ढाई सौ ग्राम, अदरक पचास ग्राम, लहसुन बीस ग्राम।
सभी चीज़ों का कुल वज़न कितना है? इन सबको जमा कर दो 820 ग्राम आएगा, जो कि हमारा उत्तर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर रमा को एक किलोग्राम चावल से पुलाव बनाना हो तो उसे बाकी चीज़ें कितनी मात्रा में चाहिए होगी? खाली स्थान में चीज़ों का सही वज़न लिखिए। तो चावल 250 से एक किलोग्राम हो गया, टमाटर 100 ग्राम से अब 400 ग्राम हो गया, प्याज 150 ग्राम से 600 ग्राम की हो गई, मटर 250 ग्राम से अब एक किलोग्राम की हो गए, अदरक 50 ग्राम से 200 ग्राम की लेनी पड़ेगी और लहसुन 20 ग्राम से 80 ग्राम उसे लेना पड़ेगा।
तो बच्चों, ये है हमारी क्लास फोर्थ की मैथ्स की worksheet 26। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियोस डालें आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आ जाए।